Hello everyone, I am doctor Deepika. आज का टॉपिक है Duchenne Muscular Dystrophy. जब भी आप कभी किसी बच्चे को पार्क में, घर में उछलते हुए देखते हैं, भागते हुए देखते हैं, मुझे लगता है पेरेंट्स के लिए इससे बेस्ट फीलिंग कुछ नहीं हो सकती। लेकिन कुछ बच्चे ऐसे हैं जो अपने ग्रोथ ईयर्स में उछलना, कूदना, खेलना ये सब नहीं कर पाते हैं। उनकी मसल्स में एक अनएक्सप्लेन्ड वीकनेस रहती है, टेंशन रहती है, रिजिडिटी रहती है, पेन रहता है। इन बच्चों को एक ऐसी बीमारी मैं कहूँगी होती है जिसे हम Duchenne Muscular Dystrophy के नाम से जानते हैं। इसका कॉज क्या है? हमारी बॉडी में बहुत सारे जीन्स हैं जिनका काम होता है प्रोटीन्स को बनाना, और प्रोटीन्स का जब सही प्रोडक्शन होता है हमारी बॉडी में, हमारी वेलबींग के लिए वो उतने ही अच्छे होते हैं। लेकिन कुछ पेशेंट्स में अनफॉर्चुनेटली इन प्रोटीन्स का बनना एक एबनॉर्मल बिहेवियर रहता है, एक एबनॉर्मल तरीके से ये प्रोटीन्स जो हैं वो प्रोड्यूस होते हैं। ऐसा ही एक जीन है DMD। ये जीन डिस्ट्रोफिन प्रोटीन के लिए कोड करता है और ये बच्चे जो उछल कूद नहीं कर पाते, जिनकी मसल्स में बहुत ज़्यादा वीकनेस, पेन रहता है, इनमें इस प्रोटीन का बनना जो है बहुत कम है, लैक ऑफ प्रोटीन प्रोडक्शन। इन बच्चों का अगर मैं बात करूं कि ये प्रॉब्लम, ये सिम्टम्स उन्हें लाइफ में कब आते हैं, तो इसका ऑनसेट 3 ईयर से लगभग स्टार्ट हो जाता है और लगभग लगभग 12 साल की उम्र में आते आते ये बच्चे व्हील चेयर बाउंड हो जाते हैं, ये बेडरिडन हो जाते हैं। और जब ये बच्चे अपने टीन एज में पहुंचते हैं, 13, 14, 15 ईयर्स में जब ये पहुंचते हैं, इन्हें बहुत सारी रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स, ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स और हार्ट की प्रॉब्लम्स होती हैं। बहुत सारी एबनॉर्मल प्रॉब्लम्स और ज़्यादा एसोसिएट हो जाती हैं इन बच्चों के साथ। इसके साथ साथ बात करें तो अगर हम इसकी डायग्नोसिस की बात करें, हम कैसे पता लगा सकते हैं कि किसी बच्चे में सच में Duchenne Muscular Dystrophy ये प्रॉब्लम है या नहीं है? तो पहला है एक सिंपल ब्लड टेस्ट जिसमें हम क्रिएटिनिन काइनेज लेवल चेक करते हैं। अगर क्रिएटिनिन काइनेज बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस हुआ है बॉडी में तो ये एक इशारा हमें देती है कि बच्चा जो है वो Duchenne Muscular Dystrophy से अफेक्टेड है। दूसरा है, हम मसल बायोप्सी करते हैं जिससे कि हम पता लगा सकते हैं कि मसल्स में इस तरीके की प्रॉब्लम, जो कि मैंने सिम्टम्स आपको पहले बता दिए, उस तरीके की कोई भी प्रॉब्लम है, ये भी एक डायग्नोसिस की तरफ एक स्टेप है। तीसरा है जेनेटिक टेस्टिंग, जो हम रेडक्लिफ डायग्नोस्टिक्स में करते हैं। इसमें हम DMD gene के बारे में चेक करते हैं और पता लगाते हैं कि क्या कोई एबनॉर्मल प्रोटीन प्रोड्यूस हो रहा है, प्रोटीन बन भी रहा है या नहीं बन रहा है, या बहुत ज़्यादा बन रहा है या बहुत कम बन रहा है। और जो भी टेस्ट रिजल्ट्स हमें मिलते हैं वो हम डॉक्टर्स और पेशेंट्स के साथ शेयर करते हैं ताकि वो अपने आगे आने वाले ईयर्स को किसी तरीके से सरल बना सके और यहाँ तक कि अपने आगे आने वाली जनरेशन को भी इस चीज़ से किसी हद तक छुटकारा दिला सके। इसके साथ साथ हम रेडक्लिफ में जेनेटिक काउंसलिंग सर्विसेज भी इन पेशेंट्स के लिए, इन फैमिली मेम्बर्स के लिए प्रोवाइड करते हैं, जिससे कि वो अपने आगे आने वाली जनरेशन के लिए एक नियमित तरीके से सोच सकें और अपनी प्रेगनेंसी प्लान कर सकें। Thank you so much.